envisage यह जो word आप देख रहे हैं E-N-V-I-S-H-G-E इसका correct pronunciation होता है envisage अब envisage का मतलब क्या होता है किसी से आख मिला पाना या किसी का सामना करना किसी से आख मिलाना या किसी के सामना करने को इंगलिश में कहते हैं envisage कई बार आपने face word भी use किया होगा face difficulties कि मैं उसको face नहीं कर पा रहा हूँ उसकी जगह पर ये एक नया word और ये amazing word इसको लेकर आओ अपने dictionary में और अपने vocab को बहुत शांदार करो अपने communication को amazing करो attractive करो for example देखें he can't envisage with me वो मुझसे आख नहीं मिला सकता वो मुझसे सामना नहीं कर सकता क्यों क्यों कि आखिर उसने कुछ किया होगा वो another matter है but he can't envisage with me वो मुझसे आख नहीं मिला सकता second example देखें his son was not able to envisage with his father उसका son क्या था उस लायर में था कि वो अपने father से आख मिला सके या उसका सामना कर सके तो friends आज कर यह बढ़ता है envisage अब मिलते नए वीडियो में नए वड़के साथ में तद तक ली बबबाए अपना ध्यान रखिए take care